Hello friends, welcome to Logics Point. आज का टॉपिक है हमारा महान्यायवादी, Attorney general of India. तो दोस्तों, इससे पहले भी मैंने संविधान के प्रमुख अनुच्छेदों की वीडियो बनाई थी, उसका Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें मैंने संविधान के जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं उनको याद कराया था। संविधान से संबंधित वीडियो आगे भी आती रहेंगी। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए, जैसे कि आने वाली सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक प्राप्त होते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल। देखिए दोस्तों, महान्यायवादी का ये टॉपिक बहुत छोटा है, लेकिन इससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। देखिए, जिस प्रकार केंद्र में महान्यायवादी होता है, उसी प्रकार राज्य में महाधिवक्ता होता है, एडवोकेट जनरल होता है। उसके बारे में हम बाद में देखेंगे। महान्यायवादी के बारे में अगर आपने ठीक से समझ लिया, ठीक से पढ़ लिया, तो महाधिवक्ता के बारे में, एडवोकेट जनरल के बारे में आपको खुद ही याद हो जाएगा। क्योंकि जिस प्रकार केंद्र स्तर पर महान्यायवादी से संबंधित फैक्ट्स होते हैं, उसी प्रकार राज्य स्तर पर महाधिवक्ता से संबंधित फैक्ट्स होते हैं। तो पहले हम महान्यायवादी के बारे में ठीक से समझ लेते हैं। ये सारे पॉइंट्स मैंने लिख रखे हैं, इनको ठीक से समझते हुए चलेंगे। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि महान्यायवादी से संबंधित जो उल्लेख किया गया है संविधान में, वह अनुच्छेद छिहत्तर में किया गया है। आर्टिकल 76 में किया गया है महान्यायवादी का उल्लेख। आर्टिकल 76 में कहा गया है कि महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ठीक है, महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, ये कहा गया है आर्टिकल 76 में। तो महान्यायवादी से संबंधित जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं, एक दो आर्टिकल हैं, वो आपको याद रखने हैं। तो देखिए, महान्यायवादी होता कौन है। देखिए, यदि हमारे संबंध में कोर्ट में कोई केस हो जाता है तो हम क्या करते हैं, हमें कोई ज़्यादा जानकारी तो होती नहीं है विधि संबंधी, कानून की हमें कोई ज़्यादा जानकारी होती नहीं है, कानून की प्रक्रिया बहुत जटिल होती है। तो उस कंडीशन में हम एक वकील करते हैं, वो वकील हमारे पक्ष में कोर्ट में अपनी बात रखता है, वो वकील हमारी पैरवी करता है कोर्ट में, हमारे पक्ष में बोलता है, हमें विधि से संबंधित मामलों में सलाह देता है। तो जिस प्रकार कोई वकील विधि संबंधी मामलों में हमारी सहायता करता है, उसी प्रकार भारत सरकार की विधि मामलों में सहायता करता है महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल। देखिए, पूरे भारत में भारत सरकार के विरुद्ध अनेक केस चल रहे होते हैं कोर्ट में, तो उन सभी विधि मामलों में भारत सरकार की सहायता करता है महान्यायवादी। ठीक है, देखिए, भारत में किसी भी कोर्ट में भारत सरकार के विरुद्ध यदि कोई केस चल रहा होगा तो उसमें भारत सरकार के वकील के रूप में कार्य करता है महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल। तो आप समझ गए होंगे, जैसे कि हमारे लिए हमारा वकील होता है, हमें विधि मामलों में सलाह देता है, हमारे पक्ष में कोर्ट में अपनी बात रखता है, उसी प्रकार भारत सरकार को विधि मामलों में सलाह देता है महान्यायवादी। और मैंने यहाँ पर ये सब कुछ लिख भी रखा है। देखिए, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है, ये भी आपको याद रखना है, महान्यायवादी भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। ठीक है, अभी मैंने आपको ठीक से समझाया था, ये महान्यायवादी भारत सरकार को विधिक मामलों में सलाह देता है। अब यहाँ पर देखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, ये वाला, इसको ठीक से याद रखना है। महान्यायवादी संसद की कार्यवाही में भाग ले सकता है, विचार व्यक्त कर सकता है, किंतु मतदान नहीं दे सकता, क्योंकि वह संसद का सदस्य नहीं होता है। ठीक है, क्योंकि संसद के सदस्य ही संसद में मतदान दे सकते हैं। तो महान्यायवादी के बारे में ये इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखनी है कि महान्यायवादी संसद की कार्यवाही में भाग ले सकता है, विचार व्यक्त कर सकता है, किंतु मतदान नहीं दे सकता, क्योंकि वह संसद का सदस्य नहीं होता है। और ये बात कौन से आर्टिकल में कही गई है? आर्टिकल 88, आर्टिकल 88 में ये कहा गया है। तो महान्यायवादी से संबंधित ये दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं जो आपको याद रखने हैं, आर्टिकल 76 और आर्टिकल 88।
अनुच्छेद छिहत्तर और अनुच्छेद अठासी, ये दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं महान्यायवादी से संबंधित। इसके बाद संसदीय विशेषाधिकार अर्थात सांसदों को मिलने वाले सारे अधिकार मिलते हैं महान्यायवादी को। जो उनको संसदीय विशेषाधिकार मिलते हैं वही सारे अधिकार मिलते हैं महान्यायवादी को। ठीक है, भारत की किसी भी अदालत में सुनवाई का अधिकार रखता है, मतलब वो निजी प्रैक्टिस भी कर सकता है। भारत सरकार को विधि मामलों में सलाह देने के अलावा वो अपनी निजी प्रैक्टिस भी कर सकता है, मतलब वो किसी भी अन्य व्यक्ति के लिए कोर्ट में जा सकता है, उसके पक्ष में बोल सकता है, उसकी पैरवी कर सकता है, लेकिन एक शर्त पर, वो मामला भारत सरकार के विरुद्ध नहीं होना चाहिए, क्योंकि महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल हमेशा भारत सरकार के पक्ष में बोलता है, भारत सरकार का वकील होता है एक तरीके से वो। तो भारत सरकार के विरुद्ध जो भी मामला होगा उसमें भारत सरकार के विरुद्ध वो कभी भी वकील बनकर नहीं जा सकता, हमेशा भारत सरकार के पक्ष में रहेगा। तो ऐसा कोई भी मामला जो भारत सरकार के विरुद्ध ना हो उसमें वो अपनी निजी प्रैक्टिस कर सकता है, किसी भी व्यक्ति के लिए पक्ष में बोल सकता है। अब यहाँ पर देखिए नीचे राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति होती है, यही बात आर्टिकल 76 में लिख रही है। ये सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अब यहाँ पर देखिए यह है इंपॉर्टेंट, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। इसका मतलब क्या हुआ कि उसका कोई निश्चित कार्यकाल नहीं होता है, ये राष्ट्रपति की मर्जी होती है कि कोई व्यक्ति कितने समय तक महान्यायवादी बना रहे। ठीक है, देखिए यहाँ पर इस बात को ठीक से समझिए, यहाँ लिख रहा है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत का मतलब क्या हो गया, राष्ट्रपति को सभी मामलों में सलाह कौन देता है, मंत्रिपरिषद। और मंत्रिपरिषद का प्रमुख कौन होता है, पीएम, मतलब प्रधानमंत्री। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत का मतलब क्या हो गया कि मंत्रिपरिषद उसको सलाह देती है इस मामले में, तो मंत्रिपरिषद की इच्छा से ही कोई व्यक्ति महान्यायवादी बनता है। ठीक है, और मंत्रिपरिषद का प्रमुख कौन होता है, पीएम, प्राइम मिनिस्टर, मतलब प्रधानमंत्री। आगे देखते हैं, कार्यकाल निश्चित नहीं होता है, ये मैंने आपको बता दिया है, राष्ट्रपति द्वारा ही उसका कार्यकाल तय होता है। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए, यह देश का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होता है जो उच्चतम न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की योग्यता रखता है। मतलब उसकी योग्यता क्या होनी चाहिए, जो सुप्रीम कोर्ट के जज की योग्यता हो, ठीक है, वही उसकी योग्यता होती है महान्यायवादी की। तो यहाँ पर आपको याद रखना है, नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है, राष्ट्रपति के द्वारा ही उसका कार्यकाल तय होता है, और योग्यता वही होती है महान्यायवादी की जो कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की होती है, जो कि सुप्रीम कोर्ट के जज की होती है। ठीक है, देखिए कार्यकाल की समाप्ति कैसे होती है, राष्ट्रपति द्वारा हटाए जाने पर। एक तो इस तरीके से इसका कार्यकाल खत्म हो सकता है राष्ट्रपति के द्वारा हटाए जाने पर। राष्ट्रपति को त्यागपत्र सौंप कर भी अपने कार्यकाल खत्म कर सकता है। ठीक है, इसके बाद मंत्रिपरिषद द्वारा त्यागपत्र देने पर, ठीक है, अगर पूरी मंत्रिपरिषद त्यागपत्र दे देती है तो महान्यायवादी का पद भी हट जाता है। ठीक है, उसका कार्यकाल भी समाप्त हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। भारत के पहले महान्यायवादी थे, जो पहले महान्यायवादी थे उनका नाम क्या था, एम सी सीतलवाड़।
ठीक है, ये नाम आपको याद रखना है। भारत के पहले महान्यायवादी का नाम है एम सी सीतलवाड़, जो कि 1950 में बने थे। ठीक है, और उन्नीस तक अपने पद पर बने रहे थे और अब तक सबसे ज़्यादा समय तक भी यही रहे हैं एम सी सीतलवाड़। मतलब लगभग तेरह साल ये महान्यायवादी के पद पर रहे हैं। अभी तक इतने लंबे समय तक कोई भी महान्यायवादी के पद पर नहीं रहा है। एम सी सीतलवाड़ सबसे पहले भी हैं और सबसे ज़्यादा लंबे समय तक भी रहे हैं। वर्तमान में कौन है महान्यायवादी, ये भी आपको पता होना चाहिए। वर्तमान में है के के वेणुगोपाल। ठीक है, वर्तमान में महान्यायवादी यही हैं जिनकी नियुक्ति 2017 में हुई थी। ठीक है, 2017 से अब तक हैं ये। अब ये कौन से नंबर के हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। ये हैं पंद्रहवें नंबर के, ये पंद्रहवें महान्यायवादी हैं भारत के, ये आपको पता होना चाहिए। तो महान्यायवादी के बारे में ये फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। अब देखते हैं महाधिवक्ता के बारे में। देखिए, महान्यायवादी के बारे में अगर आपने ठीक से समझ लिया है, ठीक से पढ़ लिया है, तो वही सब कुछ महाधिवक्ता के बारे में है। जिस प्रकार केंद्र सरकार में महान्यायवादी होता है, उसी प्रकार राज्य सरकार में महाधिवक्ता होता है, एडवोकेट जनरल होता है। देखिए, केंद्र सरकार में जो कार्य महान्यायवादी के संबंध में राष्ट्रपति करता है, वही कार्य महाधिवक्ता के संबंध में राज्य सरकार में कौन करेगा? राज्यपाल। महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति कर रहा था, महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करेगा? राज्यपाल। ठीक है, ये राज्य सरकार को सभी विधि मामलों में सलाह देता है, किसी भी कोर्ट में राज्य सरकार की पैरवी करता है, उनके पक्ष में बोलता है, तो वो होता है महाधिवक्ता। महाधिवक्ता का उल्लेख अनुच्छेद 165 में किया गया है। महान्यायवादी था छिहत्तर में और महाधिवक्ता है एक सौ पैंसठ में। ये दोनों आर्टिकल आपको याद रखने हैं। जिस प्रकार आर्टिकल छिहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति महान्यायवादी की नियुक्ति कर रहा था, उसी प्रकार आर्टिकल 165 के अनुसार राज्यपाल द्वारा महाधिवक्ता की नियुक्ति की जाती है। ये राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। अभी मैंने आपको बताया भी था कि जो कार्य महान्यायवादी के संबंध में राष्ट्रपति करता है, वही कार्य महाधिवक्ता के बारे में राज्यपाल करता है। ठीक है, राज्यपाल इसकी नियुक्ति करता है, राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत कार्य करता है। महाधिवक्ता उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होने की अर्हता रखता है। ठीक है, जो हाई कोर्ट के जज की योग्यता होगी वही महाधिवक्ता की योग्यता होनी चाहिए। अब यहाँ पर देखिए, जैसे कि केंद्र में संसद होता है, उसी प्रकार राज्य में विधानमंडल होता है। तो राज्य में विधानमंडल में कौन कौन होता है? विधान परिषद और विधानसभा। ठीक है, तो विधान परिषद और विधानसभा की कार्यवाही में भाग ले सकता है, विचार व्यक्त कर सकता है, किंतु मतदान नहीं दे सकता, क्योंकि वह विधानमंडल का सदस्य नहीं होता है। वही सारी बातें जो महान्यायवादी के बारे में थी संसद के संदर्भ में, यहाँ विधानमंडल के संदर्भ में है। तो यहाँ पर आपको महान्यायवादी और महाधिवक्ता के बारे में ठीक से समझ में आ गया होगा। अब मैं आपसे ये उम्मीद करता हूँ कि इस टॉपिक से संबंधित अगर एग्जाम में कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप उसको आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में। आगे भी मैं आप जल्दी जल्दी ऐसी वीडियो लाता रहूँगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.